सर्वेभ्यो नमो नमः। नमस्कार। आप हैं YouTube channel Saral Sanskrit Sugam Sanskrit में और मैं हूं प्रतिभा दीक्षित। आज इस वीडियो में हम प्रत्यय से संबंधित अध्ययन करने वाले हैं। हम rpsc 2nd grade के विषय में जो पाठ्यक्रम का अध्ययन कर रहे हैं तो उसमें हम पहले संज्ञा प्रकरण और संधि से संबंधित अध्ययन कर चुके हैं। संपूर्ण अध्ययन हमारा समाप्त हो चुका है संज्ञा और संधि से संबंधित। तो अगर अभी तक आपने वो वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले आप वो वीडियोस देखिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनका लिंक है और उसके बाद आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं। अब पाठ्यक्रम में संज्ञा और संधि के बाद समास को निर्धारित किया गया है। मैंने समास से पहले प्रत्यय को पढ़ाना सुनिश्चित किया क्योंकि समास का जो विवेचन किया गया है पाठ्यक्रम के अंतर्गत वो विशेषतः नहीं किया गया है, वहां पर कोई सूत्र नहीं बताए गए, अपितु सामान्य रूप से समासों के विषय में कहा गया है। तो वो जहां पर सामान्य दृष्टि दे दी जाती है वहां पर विषय थोड़ा ज्यादा गहरा हो जाता है क्योंकि पता नहीं अब प्रश्न कहाँ से आएगा। जैसे संधि है, संज्ञा है, वहां पर स्पेशली सूत्र दिए गए हैं तो वहीं से प्रश्न आएंगे। ऐसे ही प्रत्यय है तो प्रत्यय सुनिश्चित किए गए हैं कि त, तवतु, शत्री, शानच, ये ये प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम में आने वाले हैं। अगर लिख दिया जाता प्रत्यय प्रकरण या पूर्व कृदंत प्रकरण, उत्तर कृदंत प्रकरण, तो फिर उसमें सुनिश्चित नहीं होता, उसको फिर विस्तृत रूप से पढ़ना पड़ता है। तो समास का अध्ययन हम प्रत्यय के बाद में करेंगे। और कुछ विद्यार्थी Test Series के विषय में भी लगातार कमेंट कर रहे हैं, तो उनको मैं ये कहूँगी कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, टेस्ट पेपर मैं अवश्य ही आपको दूंगी, टेस्ट आपसे करवाऊंगी, लेकिन एक बार हम थोड़ा सा कुछ विषयों का अध्ययन कर लेते हैं, जब सही समय आएगा तो हम टेस्ट भी कर लेंगे। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपको पढ़ा हुआ विषय याद हुआ है या नहीं हुआ है, तो निश्चित रूप से आपके पास किताबें तो होंगी, तो आप आपके पास जो उपलब्ध किताबें हैं उनमें अगर कोई प्रश्न दिए गए हैं तो आप वहां से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, या बहुत सारे मॉडल पेपर आते हैं, आप कोई भी एक खरीद कर उसमें से अपनी प्रैक्टिस को जारी रख सकते हैं। टेस्ट पेपर हम जरूर लेकर आएंगे, लेकिन अभी उसके लिए थोड़ा समय है। तो प्रत्यय प्रारंभ करते हैं। प्रत्यय क्या होते हैं? धातु या शब्दों के बाद जुड़ने वाले वर्ण या वर्ण समूह जो उस शब्द के अर्थ को परिवर्तित करने की क्षमता रखते हैं, उसका सामर्थ्य रखते हैं, वो प्रत्यय कहलाते हैं। अब प्रत्यय एक वर्ण का भी हो सकता है और कई वर्णों का भी हो सकता है। दूसरी बात उसके विषय में ये है कि वो जिस भी शब्द के साथ या धातु के साथ जुड़ता है उसके अर्थ को परिवर्तित कर देता है। और तीसरी बात है कि ये धातु या शब्द के बाद में ही जुड़ते हैं। प्रत्ययः परश्च, पर में ही इनका योग होता है। संस्कृत में मुख्यतः मोटे मोटे रूप से आप प्रत्ययों को दो विभागों में, दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, धातुओं के साथ होने वाले प्रत्यय और शब्दों के साथ होने वाले प्रत्यय। तो धातुओं से होने वाले प्रत्ययों में एक तो आते हैं जो तिप तजी सिप थस्था मिपवस्मस इत्यादि जो अठारह प्रत्यय हैं, तवाताम झ था साताम धम। तो एक तो है तिंगादि प्रत्यय। तिंगादि में भी एक तो मुख्य तिंगादि है और उसके अतिरिक्त जो विकरण इत्यादि प्रत्यय होते हैं कि इस गण में, इस गण की धातुओं में शब प्रत्यय का विकरण के रूप में आ जाता है, तो वो एक अलग प्रक्रिया है। हम यहाँ पर कृदंत प्रत्यय, तद्धित प्रत्यय और स्त्री प्रत्ययों की मुख्यतः बात करने वाले हैं। तो धातुओं से जो दूसरे प्रकार के प्रत्यय होते हैं तिंग से भिन्न, वो होते हैं कृत प्रत्यय। वो कृत प्रत्यय भी तीन प्रकार का विभाजन लघु सिद्धांत कौमुदी में किया गया है। पहला है kritya Pratyay, जिसके अंतर्गत सात प्रत्यय आते हैं, तव्यत, तव्य, अनियर, केलिमर, यत, ण्यत और क्यप। इसके अतिरिक्त पूर्व कृदंत का प्रकरण है जिसमें बहुत सारे प्रत्यय आते हैं और उत्तर कृदंत है जिसमें भी खूब सारे प्रत्यय आते हैं। दूसरे प्रकार के प्रत्यय होते हैं शब्दों से होने वाले प्रत्यय। तो शब्दों से दो तरीके के प्रत्यय होते हैं। एक तो तद्धित प्रत्यय होते हैं जो किसी भी शब्द के साथ अपत्य, जात, पुत्र इत्यादि अर्थों में होते हैं और शब्द का अर्थ परिवर्तित कर देते हैं। और दूसरे होते हैं स्त्री प्रत्यय जो शब्दों से होते हैं, सार्थक शब्दों से होते हैं और स्त्रीत्व की विवक्षा में होते हैं। जहां पर हम किसी शब्द का स्त्रीलिंग बनाना चाहते हैं, स्त्रीत्व करना चाहते हैं, तो वहां पर स्त्री प्रत्ययों का विधान किया जाता है। तो मुख्यतः आप ऐसा मान सकते हैं प्रत्यय तीन प्रकार के हैं, कृत प्रत्यय या कृदंत प्रत्यय, दूसरे हैं तद्धित प्रत्यय और तीसरे हैं स्त्री प्रत्यय। तो हमारे पाठ्यक्रम के अंतर्गत स्त्री प्रत्यय का समावेश नहीं है, केवल कृत प्रत्यय और तद्धित प्रत्ययों का ही वर्णन पाठ्यक्रम के अंतर्गत किया गया है। तो एक बार देखते हैं कि कृत प्रत्यय क्या होते हैं, क्या उनकी विशेषताएं होती हैं। तो धातुओं से होने वाले प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। ये किस किस अर्थों में धातुओं से होते हैं? तो ये भाव, कर्ता और कर्म अर्थ में धातुओं से होते हैं। दूसरे प्रकार के प्रत्यय तद्धित प्रत्यय होते हैं जो शब्दों के साथ होते हैं और अपत्य अर्थ में, पुत्र अर्थ में, भाव, जात इत्यादि अर्थों में शब्दों के साथ होते हैं।
तो जैसा कि हम पिछले वीडियोस में भी करते आ रहे हैं, हम केवल उन्हीं प्रत्ययों का यहाँ पर अध्ययन करेंगे जो हमारे पाठ्यक्रम के अंतर्गत सुनिश्चित हैं, क्योंकि प्रत्यय लघु सिद्धांत में बहुत सारे हैं। अगर आप प्रत्यय को लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार पढ़ना चाहते हैं तो उसके भी वीडियोस पहले ही चैनल पर हैं। आप sanskrit vyakaran प्लेलिस्ट से प्रत्यय से संबंधित नौ वीडियो हैं जहां पर डिटेल में हमने प्रत्ययों के विषय में अध्ययन किया है, तो वहां से आप पढ़ सकते हैं। दूसरा, प्रत्ययों से संबंधित ट्रिक्स से रिलेटेड भी वीडियो हैं जहां पर दो या तीन चार प्रत्ययों में कंपैरेटिव कंपैरेटिव स्टडी करके भी वीडियोस बनाए हुए हैं। इसका क्या मतलब है, जैसे जो प्रत्यय जिन प्रत्ययों से बनने वाले शब्द समान लगते हैं, जिनमें अर्थ हम कर नहीं पाते, तो ऐसे दो दो तीन तीन चार चार प्रत्ययों का साथ साथ कि किस तरह से उनमें शब्द को देखकर प्रत्यय को पहचाना जा सकता है, इस तरह की वीडियोस भी चैनल पर हैं, वो आप ट्रिक्स भंडार से देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि कौन कौन से प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम के अंतर्गत हैं। तो कृत्य प्रत्यय के अंतर्गत पांच प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम में हैं: तव्यत, अनियर, यत, ण्यत और क्यप। पूर्व कृदंत में से णवुल प्रत्यय है, त्रिच प्रत्यय है, त, तवतु, क्षत्रिय और शानाच, ये छह प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम में है। उत्तर कृदंत में से तुमुन प्रत्यय, ल्युट, घय, त्वा और ल्यप, ये पांच प्रत्यय हैं। तो कुल मिलाकर पांच और छह और पांच, सोलह प्रत्यय कृदंत प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम में है। इसके अतिरिक्त चार तद्धित प्रत्ययों का भी समावेश पाठ्यक्रम के अंतर्गत है, मतुप, तल, तरप और तमप। तो बहुत ही आसान और छोटा विषय आपके लिए है, तो प्रत्यय से आप बिल्कुल घबराइए मत, क्योंकि मैंने बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी देखे हैं जो प्रत्यय से, समास से डरते हैं। आपके लिए तो बहुत ही अच्छा पाठ्यक्रम है, इसमें कोई कंफ्यूजन की ज़रूरत भी आपको नहीं है। इस तरह के प्रत्यय दिए गए हैं जिनमें आपको अंतर करने में कोई ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। और हम यहाँ पर जितने भी एस्पेक्ट हो सकते हैं प्रत्यय के प्रश्नों से संबंधित, सभी के विषय में बात करेंगे। देखिए, प्रत्यय से संबंधित जो प्रश्न परीक्षा में आते हैं वो ज़्यादातर इसी तरह के, के प्रश्न आते हैं कि या तो पद देकर आपसे पूछा जाएगा इसमें कौन सा प्रत्यय है। जैसे आपको दे दिया कि पटुतमः, अब इसमें आप बताइए कौन सा प्रत्यय है। या फिर इस तरह के प्रश्न आते हैं कि अमुक प्रत्यय, जैसे Yat pratyay कौन से निम्नांकित पद में प्रयुक्त हुआ है, तो वहां पर आपको बताना है। और कभी कभार इस तरह के प्रश्न आ जाते हैं कि tavyat pratyay किस अर्थ में होता है, भाव और कर्म में होता है या फिर कर्ता में होता है, तो कई बार इस तरह के प्रश्न भी आ जाते हैं।
तो हम चलते हैं प्रत्ययों की तरफ। तो सबसे पहले जो पांच कृत्य प्रत्यय हमारे पाठ्यक्रम में है उनके विषय में हम इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। तव्यत, अनियर, यत, ण्यत और क्यप। अब थोड़ा सा एक बार कृत प्रत्यय के बारे में जो महत्वपूर्ण बातें हैं, जिन जिन प्रमुख सूत्रों का प्रयोग किया जाता है कृदंत प्रत्ययों की प्रक्रिया में कृत प्रत्यय लगाने के लिए जो जो महत्वपूर्ण सूत्र काम में आते हैं, हम उन महत्वपूर्ण सूत्रों को देखेंगे। इसके अतिरिक्त प्रत्यय लगकर किस तरह से शब्द बनते हैं ये सब भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं कृत प्रत्यय के बारे में। तो कृत प्रत्यय क्या होते हैं, इसके विषय में सूत्र है कृत अतिंगः, धातुओं से होने वाले तिंग से भिन्न प्रत्यय, तिंग भिन्न प्रत्यय कृत प्रत्यय कहलाते हैं। अब कृत प्रत्यय किस अर्थ में होते हैं, तो कृत प्रत्यय प्रायः कर्ता अर्थ में होते हैं। प्रायः का तात्पर्य है कि ज्यादातर प्रत्यय कर्ता अर्थ में होते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त और भी अर्थों में कृत प्रत्यय होते हैं। इसका विधान करने वाला जो सूत्र है वो है कर्तरी कृत। दूसरा एक और सूत्र यहाँ पर आता है, वो कहता है तयो एव कृत्य कत खलर्था, कि उन तयो एव, उन कृत प्रत्ययों में जो कृत्य प्रत्यय है, जो कत प्रत्यय है और इसके अतिरिक्त जो खलर्थक प्रत्यय है वो भाव और कर्म अर्थ में भी होते हैं। तो, तो कृत्य प्रत्ययों के अंतर्गत सात प्रत्यय आते हैं, तव्य, तव्यत, अनियर, केलिमर, यत, ण्यत और क्यप। इसके अतिरिक्त कत प्रत्यय और खलर्थक में खल और युज प्रत्यय, ये प्रत्यय भाव और कर्म में होते हैं। इसके अतिरिक्त जितने भी प्रत्यय हैं वो कर्ता अर्थ में होते हैं। अब महत्वपूर्ण सूत्रों की बात करते हैं तो पहला यहाँ पर दो सूत्र हैं जो सार्वधातुक और आर्धधातुक संज्ञा करते हैं कि किन किन पदों की सार्वधातुक संज्ञा होती है, किन की आर्धधातुक संज्ञा होती है। अब हम यहाँ पर संज्ञा से संबंधित सूत्र क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि प्रत्यय करते समय आर्धधातुक संज्ञा का बार बार उल्लेख होगा, तो हमें ये पता होना चाहिए कि आर्धधातुक क्या होते हैं, क्योंकि उसके आधार पर ही फिर हम सूत्रों का विधान कर पाएंगे। तो पहला सूत्र है तिंग शित सार्वधातुकम। ये सूत्र कहता है कि तिंग प्रत्यय, तिंग में तिप्तस जी सिप्थस्थ मिप्वस्मस त आताम झ था साथाम ध्वम इटवइंग मइंग, ये अठारह प्रत्यय और शित प्रत्यय। शित का तात्पर्य ऐसे प्रत्यय जिनमें श की इत संज्ञा होती है, जैसे क्षत्रिय प्रत्यय है उसमें श की इत संज्ञा होती है, शानच में होती है। ऐसे नौ प्रत्यय हैं जिनमें श की इत संज्ञा होती है। तो तिंग प्रत्यय और शित प्रत्यय, ये इनको क्या कहा जाता है, सार्वधातुक। इनका नाम क्या है, इनको कौन सी संज्ञा दी गई है, सार्वधातुक। और दूसरा सूत्र है आर्धधातुकम शेषः। इसके अतिरिक्त जो प्रत्यय होते हैं उनकी आर्धधातुक संज्ञा होती है।
अब एक सूत्र आता है आर्ध धातु का शेड वलादे। ये सूत्र कहता है कि आर्ध धातुक प्रत्यय परे रहते, और कौन से आर्धातुक? वलादे, जिनके आदि में वल हो, वल प्रत्याहार से संबंधित वर्ण हो। वल प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? तो वल के अंतर्गत य वर्ण को छोड़कर सारे व्यंजन आते हैं, तो य के अतिरिक्त कोई भी व्यंजन परे हो और कैसा प्रत्यय हो, आर्धातुक प्रत्यय परे हो, और अगर धातु सेट हो, धातुओं का परिगणन किया गया है, कुछ धातुओं को सेट धातुएं कहा जाता है। सेट का तात्पर्य जिनमें इट का आगम होता है, जो स इट, इट के सहित होती हैं, और दूसरी प्रकार की होती है अनिट धातुएं। तो धातुओं के परिगणन में बताया गया है कि ये ये सेट धातुएं हैं, उनमें इट का आगम होगा। तो अगर वलादि आर्ध धातुक प्रत्यय परे हो तो धातुओं को, सेठ धातुओं को इट का आगम हो जाता है। अगला सूत्र है सार्वधातुक आर्ध धातुकयो। ये सूत्र क्या कहता है कि सार्वधातुक और आर्ध धातुक प्रत्यय परे रहते पूर्व में स्थित धातु में जो इक है उसको गुण आदेश हो जाता है, अर्थात बाद में तो कोई भी सार्वधातुक या आर्धातुक प्रत्यय हो और धातु में अगर इक हो, ई में क्या है, ई उ री री, अगर ये हो तो इनके स्थान पर गुण आदेश हो जाता है। ई को ए हो जाता है, उ को ओ हो जाता है, री को अर और ल, री को अल आदेश हो जाता है। दूसरा सूत्र है पुगंत लघुपदस्य च। ये सूत्र भी गुण आदेश से संबंधित है। ये क्या कहता है कि उपधा में स्थित इक को, अगर उपधा में भी स्थित, उपधा में भी इक स्थित है, उपधा का क्या तात्पर्य है, अलो अंत्यात पूर्वः उपधा, कि जो सेकंड लास्ट अल्फाबेट होता है, अलो में जो अंतिम अल है, अल के अंतर्गत स्वर और व्यंजन सभी आते हैं, तो अलो में जो अंतिम अल है उससे पूर्व वाले वर्ण की उपधा संज्ञा होती है, अर्थात जो सेकंड लास्ट अल्फाबेट है उसकी उपधा संज्ञा होती है। तो उपधा में भी अगर कोई इक होता है तो उसको भी गुणादेश हो जाता है। छठा सूत्र यहाँ पर जो ज्यादातर प्रत्ययों में प्रयुक्त होता है वो है अचोंगिणिति। अचोंगिणिति सूत्र क्या कहता है कि यित और णित प्रत्यय परे रहते, ऐसे प्रत्यय जिनमें या की, या की और ना की संज्ञा हुई हो, अगर ऐसे प्रत्यय परे हों तो पूर्व में स्थित इक, धातु में स्थित इक को वृद्धि आदेश हो जाता है। वृद्धि का तात्पर्य ये है कि अगर पूर्व में ह्रस्व या दीर्घ कोई भी ई होगी तो उसके स्थान पर वृद्धि आदेश आई हो जाएगा। पूर्व में उ या दीर्घ उ होंगे तो उनके स्थान पर औ आदेश हो जाएगा, री को आर हो जाएगा और री को आल आदेश हो जाएगा। इसके अतिरिक्त सातवां सूत्र है अत उपधाया। ये सूत्र क्या कहता है कि उपधा में ह्रस्व आकार उपधा वाली धातु के अ को भी वृद्धि आ हो जाती है अगर यित और णित प्रत्यय परे रहे तो। अर्थात ऐसे प्रत्यय जिनमें य की संज्ञा हुई है और ण की संज्ञा हुई है, अगर वो बाद में हो और उपधा में अगर ह्रस्व आकार हो तो उसको भी वृद्धि हो जाती है, अ के स्थान पर आ आदेश हो जाता है। और अंतिम सूत्र है किंगति च। ये सूत्र कहता है कि अगर प्रत्यय कित हो जिसमें क की संज्ञा हुई हो और गित हो जिसमें ग की संज्ञा हुई हो, तो ऐसे प्रत्यय अगर परे हो तो वहां पर ना तो गुण कार्य होता है और ना ही वृद्धि कार्य होता है। गुण और वृद्धि दोनों का निषेध हो जाता है। तो मुख्य मुख्य ये सूत्र प्रत्ययों के संबंध में प्रयुक्त होते हैं। अब हालांकि सूत्रों से संबंधित प्रश्न सेकंड ग्रेड में देखे नहीं गए हैं अभी तक, लेकिन फिर भी आपको अगर सामान्य प्रक्रिया पता होगी और अगर आपको कोई शब्द वहां पर याद नहीं भी आ रहा है तो अगर आप सामान्य सूत्र के द्वारा भी आपको इतने भी सूत्र याद हैं तो भी आप सही उत्तर तक पहुंच सकते हैं। तो आप इन सूत्रों को भी याद रखिए, इनका तात्पर्य क्या है ये भी याद रखिए, क्योंकि इनसे आपको प्रश्न हल करने में सहायता मिलेगी। अब प्रथम प्रत्यय की तरफ चलते हैं। पहला प्रत्यय है tavyat pratyay. tavyat pratyay कृत प्रत्यय है, धातुओं के साथ होता है, चाहिए और योग्य अर्थ में होता है, इसके अतिरिक्त भाव और कर्म अर्थ में होता है। इस tavyat pratyay में त की अंतिम जो त है उसकी हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाती है और तस्य लोपः से उसका लोप हो जाता है और शेष क्या रहता है, तव्य। अब ये जो तव्य tavyat pratyay है ये वाला वलादी आर्ध धातुक है, आर्ध धातुक शेष है क्योंकि ना तो ये तिंग है ना ये शित है, तो शेष होने के कारण इसकी आर्ध धातुक संज्ञा है। और आर्ध धातुक भी ये कैसा है, वलादी, इसके आदि में या नहीं है, या के अतिरिक्त वर्ण है त है, तो ये वलादी आर्ध धातुक है। तो ऐसी धातुएं जो सेट हैं उनमें इट का आगम भी यहाँ पर हो जाएगा। इसके अतिरिक्त जो गुण कार्य का विधान हुआ है सार्वधातुक आर्धधातुकयों से कि सार्वधातुक आर्धधातुक प्रत्यय परे रहते धातु के इक को गुण आदेश हो जाता है, तो वो कार्य भी यहाँ पर हो जाएगा। इसके उदाहरण देखते हैं। पठ धातु से tavyat pratyay करके यहाँ पर देखिए इट का आगम हो गया और पद बनता है पठितव्यम। हस धातु से हसितव्यम, रक्ष से रक्षितव्यम, शुच से, अब देखिए यहाँ पर उपधा में उ है, उसका कौन से सूत्र से यहाँ पर गुणादेश होगा, पुगंत लघुपदस्य च। ये सूत्र उपधा में स्थित इक को भी गुणादेश करता है, तो ये जो उपधा में उ है इसको गुणादेश होकर शो हो जाता है यहाँ पर और इट का आगम होकर पद बनता है शोचितव्यम।
इसी प्रकार पिब या पा धातु का रूप बनता है पातव्यम, गई गा धातु से गातव्यम, गम से गंतव्यम, पच से पक्तव्यम, जी से तव्यत प्रत्यय करके देखिए ये जो जी में ई है इसको सार्वधातुक आर्धातुक से गुणादेश हो जाता है और पद बनता है जेतव्यम। ई से एतव्यम, ई को गुण होता है और ए हो जाता है और पद बनता है एतव्यम। क्री से गुण होकर अर हो जाता है और पद बनता है कर्तव्यम। दृश्य से द्रष्टव्यम। तो इसको पहचानना तो बहुत आसान है क्योंकि शब्द के अंत में आपको तव्यम मिलेगा। देखिए वैसे तो तव्यत के रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, पुल्लिंग में आपको राम के समान, स्त्रीलिंग में आपको रमा के समान और नपुंसक लिंग में फल के समान चलते हैं। तो अगर पुल्लिंग का शब्द होगा तो हम कहेंगे जेतव्यः, स्त्रीलिंग में जेतव्या और नपुंसक लिंग में जेतव्यम। लेकिन सामान्यतः इसमें नपुंसक लिंग से संबंधित प्रश्न ही पूछे जाते हैं और अगर स्त्रीलिंग पुल्लिंग भी पूछे तो उसमें कोई परेशानी नहीं है, आपको अंत में तव्य दिखाई देगा। तो पुल्लिंग होगा तो तव्यः हो जाएगा, स्त्रीलिंग हो, होगा तो तव्या हो जाएगा और नपुंसक लिंग होगा तो तव्यम हो जाएगा। दूसरा प्रत्यय है aniyar pratyay. aniyar pratyay का विधायक सूत्र भी वही है जो तव्य और तव्यत के संबंध में विधान करता है, वो है तव्य तव्यत अनियरः, कि चाहिए और योग्य अर्थ में, भाव और कर्म में धातुओं से तव्य तव्यत और अनियर तीनों प्रत्यय होते हैं। इसमें अनियर में र की संज्ञा हो जाती है और अनीय शेष रहता है। इसके अतिरिक्त ये वलादी आर्धातुक प्रत्यय नहीं है, इसमें आदि में क्या है, स्वर है। तो स्वर होने के कारण इसमें इट का आगम नहीं होता, इट का अभाव होता है, लेकिन यथा प्राप्त गुण कार्य यहाँ पर हो जाता है। अगर किसी धातु में सार्वधातुक आर्धातुक से गुण प्राप्त हो रहा है तो वहां पर गुण हो जाता है, और अगर कहीं पर पुगंत लघु उपदश्य च से गुण कार्य प्राप्त हो रहा है तो वो भी हो जाता है। अब इसके उदाहरण देखते हैं। इसमें भी आपको पहचानने में से कोई परेशानी नहीं होगी। इसमें आपको शब्द के अंत में अनीय इस तरह से पद दिखाई देगा, अनियम। इसके भी रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग। तो पुल्लिंग में आपको अनीयः, स्त्रीलिंग में अनिया और नपुंसक लिंग में अनियम इस तरह से दिखाई देगा, पठनीयः, पठनीया, पठनीयम। तो ज्यादातर प्रश्न नपुंसक लिंग का पूछा जाता है, लेकिन अगर फिर भी स्त्रीलिंग पुल्लिंग भी पूछ ले तो कोई परेशानी नहीं है। अंत में आपको अनीयः इस तरह से पद दिखाई देगा। अब पट धातु से aniyar pratyay होकर पद बनता है ठ में अ मिल गया तो यहाँ पर पूरा होकर नपुंसक लिंग का पद बना पठनीयम। गम से गमनीयम। लिख से, अब ये जो ई है उपधा में, इसको गुण एकादेश हो जाता है, गुण आदेश हो जाता है पुगंत लघु उपदश्य च से, और पद बनता है लेखनीयम। इसी प्रकार चुर से चोरनीयम, कुप से कोपनीयम, दिव से देवनीयम, ज्ञा से ज्ञानीयम, दुह से यहाँ पर उ को ओ होकर दोहनीयम, शी से शयनीयम। अब शयनीयम कैसे हो गया तो देखिए यहाँ पर शी में जो ई है इसको पहले सार्वधातुक आर्धधातुक से ई को कौन सा आदेश होता है, गुण आदेश, और यहाँ पर होता है ए, तो हमारे पास क्या हुआ, शे प्लस अनीय, इस तरह से हुआ अनियम। अब यहाँ पर कौन सी संधि हो गई, यहाँ पर हो गई अयादि संधि। ए के स्थान पर क्या आदेश हो गया, अय आदेश, तो यहाँ पर हमारे पास क्या पद बना, शयनियम। इसी प्रकार नी से पहले गुण होता है सार्वधातुक आर्धधातुक से, और गुण होने के पश्चात एच ओ आई वाया वह से यहाँ पर आया आया आदेश होता है ए को, और पद बनता है नयनियम। हु से पहले सार्वधातुक आर्धधातुक से हो होता है और हो को फिर एच ओ आई वाया वह से हव होकर पद बनता है हवनीयम। क्री से करणीयम, इस तरह से। अब बात करते हैं यत, ण्यत और क्यप प्रत्ययों की। अब तीनों इन प्रत्ययों में यह ही शेष रहता है, इसलिए हम इनको तीनों को साथ साथ पढ़ेंगे। इनमें क्या अंतर है वो महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि कंफ्यूजन करने के लिए इनसे संबंधित अवश्य ही प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आप पढ़ के ऐसा सोच सकते हैं कि हाँ मैंने पढ़ लिया, लेकिन अगर आपने अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर नहीं किया, अच्छे से आपने सूत्रों के अर्थ नहीं समझे, या फिर आपने बार बार उनका रिवीजन करके उनको याद नहीं रखा, तो परीक्षा कक्ष में आप कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इन तीनों प्रत्ययों को वेरी मोस्ट में लिख लीजिए और इनको अच्छे से याद कर लीजिए, क्योंकि इनमें से 99% संभावना होती है कि प्रश्न पूछा जाए। ये तीनों ही प्रत्यय कृत्य प्रत्यय हैं, इसलिए ये भाव और कर्म अर्थ में होते हैं धातुओं के साथ। अब ये जो Yat pratyay है इसमें ता की हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाती है और तस्य लोपः से लोप हो जाता है, तो इसमें यह शेष रहता है। इसी प्रकार ण्यत में ता की हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाती है और ना की चूटू से इत संज्ञा हो जाती है, तो इन दोनों की तस्य लोपः से लोप हो जाता है और केवल यह शेष रहता है। उसके पश्चात जो क्यप है उसमें भी प की हलंत्यम से इत संज्ञा हो जाती है और क की लशक्व तद्धिते सूत्र से इत संज्ञा होकर तस्य लोपः से इन दोनों का भी लोप हो जाता है और क्यप में भी यह ही शेष रहता है। तो इन तीनों प्रत्ययों के अंतर्गत यह शेष रहता है।
अब हम शब्द देखकर कैसे पहचाने कि कौन से शब्द में कौन सा प्रत्यय है, तो इसके संबंध में हमने ट्रिक्स से भी बात की हुई है। बहुत अच्छा इसके संबंध में एक वीडियो है जिसमें हमने पांच प्रत्ययों की बात की है, यत, ण्यत, क्यप, शब, शय और ल्यप। इन सारे ही प्रत्ययों में अंत में यह शेष रहता है, तो कैसे शब्द को देखकर ही आप पहचान जाएं, तो उससे संबंधित वीडियो ट्रिक्स भंडार प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आप ट्रिक्स भंडार प्लेलिस्ट से यह शेष रहने वाले प्रत्यय का भी अध्ययन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको ये अंतर बताऊंगी कि कौन-कौन से प्रत्यय कौन-कौन सी किस-किस प्रकार की धातुओं से होते हैं। तो सबसे पहले Yat pratyay की बात करते हैं। Yat pratyay जो है वो अजंत धातुओं के साथ होता है। ऐसी धातुएं जिनके अंत में स्वर होता है उनसे Yat pratyay होता है। इसका विधायक सूत्र है अचोयत। री हलोर्ण्यत, ये सूत्र विधान करता है कि ऋकारांत धातुएं, ऐसी धातुएं जिनके अंत में री है या फिर हल है अर्थात व्यंजन है, तो ऐसी धातुओं से nyat pratyay होता है। तो ये बात आप याद रखिए, ऐसी धातुएं जिनके अंत में स्वर है उनसे Yat pratyay होगा और ऐसी धातुएं जिनके अंत में हल है उससे nyat pratyay होगा। और हल के साथ साथ ऋकारांत धातुओं से भी nyat pratyay होता है। अब एक हलंत में एक स्पेशल बात है कि ऐसी हलंत धातुएं जिनकी उपधा में तो ह्रस्व आकार हो और जिनके अंत में पवर्ग हो, पवर्ग के अंतर्गत आता है प फ ब भ म, तो ऐसी धातुएं जिनके अंत में तो प फ ब भ म इन पांच वर्णों में से कोई एक वर्ण हो और जिसकी उपधा में ह्रस्व आकार हो, ऐसी धातुओं से nyat pratyay नहीं होगा, वहां पर Yat pratyay ही होगा। इसका विधान करता है पोर दुपदात सूत्र। और kyap pratyay के संबंध में सूत्र है एति स्तु शाश व्री द्री जुषः क्यप। एति स्तु शाश व्री द्री जुष, इन छह धातुओं के साथ kyap pratyay होता है। तो kyap pratyay के संबंध में आपको कोई परेशानी नहीं है, आप केवल ये एक सूत्र याद रखिए या फिर ये छह धातुएं याद रख लीजिए, ई स्तु शाश व्री द्री जुष, इन धातुओं से kyap pratyay होता है। अब एक बार इनका थोड़ा सा कंपैरेटिव रूप में भी देख लेते हैं, यहाँ पर इनको तुलनात्मक रूप से भी देख लेते हैं, जिससे आपको अगर कोई परेशानी है तो वो भी हल हो जाए। Yat pratyay की बात जैसे कि हमने की है, अजंत धातुओं से होता है, ऐसी धातुएं जिनके अंत में स्वर है उनसे होता है। दूसरी बात, ऐसी धातुएं जिनके अंत में पवर्ग है, प फ प भ म है, और जिनकी उपधा में, जिनका सेकंड लास्ट अल्फाबेट अर्थात प फ ब भ म से पूर्व में ह्रस्व आकार है, ऐसी धातुओं से भी Yat pratyay ही होता है।
हलंत धातुओं से, ऐसी धातु जिनके अंत में व्यंजन है उनसे नियत प्रत्यय होता है। और ई स्तुशाश व्री द्रि जुष इन छह धातुओं से क्यप प्रत्यय होता है। इसके अतिरिक्त मृज धातु से भी विकल्प से क्यप प्रत्यय होता है। अब मृज धातु जैसा कि आप देख रहे हैं हलंत धातु है, इसके अंत में ज है, तो कैसी धातु हो गई? हलंत। तो सामान्यतः तो इसमें नियत प्रत्यय होगा हलंत होने के कारण, किंतु विकल्प से इसमें क्यप प्रत्यय भी हो सकता है। अब कहाँ पर यत होगा, कहाँ पर नियत होगा और कहाँ पर क्यप होगा, कैसे हम पहचाने, वो अभी हम आगे बात करेंगे जब हम उदाहरण देखेंगे। अब दूसरी यत के संबंध में जो बात है उसको देखते हैं कि किस किस तरह से यहाँ क्या क्या विधान और हो सकता है। तो यादि प्रत्यय है, यत भी या आदि प्रत्यय है, यत में भी यह ही शेष रहता है तो यह इसके आदि में है, और ण्यत में भी यह ही शेष रहता है और क्यप में भी यह ही शेष रहता है। तो यह आदि प्रत्यय होने के कारण ऐसा प्रत्यय जिसके आदि में यह है इसमें इट का आगम नहीं होता, क्योंकि इट के आगम का जो सूत्र था आर धातु का शेड़ वलादे, उसके संबंध में आपको मैंने बताया था कि य को छोड़कर शेष जितने भी व्यंजन हैं वो अगर आदि में हो और आर्ध धातुक प्रत्यय हो तो सेठ धातुओं को इट का आगम हो जाता है। लेकिन वहां पर स्पेशली य के संबंध में कहा गया था कि य आदि में नहीं होना चाहिए। अब इन तीनों ही धातुओं में य आदि में रहता है तो इसमें इट का आगम नहीं होता तीनों ही प्रत्ययों में। अब यत की बात करते हैं, यत प्रत्यय में धातु में यथाप्राप्त गुण कार्य हो जाता है। अगर सार्वधातुक आर्धधातुक परे होते हैं तो यहाँ पर सार्वधातुक आर्धधातुक सूत्र से इक को गुणादेश हो जाता है। दूसरी बात यहाँ पर एक और है कि ईद्यति एक सूत्र है। ईद्यति सूत्र क्या कहता है कि अगर कोई आकारांत धातु है, ऐसी धातु जिसके अंत में आ है, तो ईद्यति सूत्र से यत प्रत्यय परे रहते आ को ई आदेश हो जाता है और फिर उस ई के स्थान पर गुणादेश हो जाता है। ण्यत की बात करते हैं कि क्या ण्यत में गुण कार्य होता है या वृद्धि कार्य होता है। तो देखिए ण्यत जो प्रत्यय है इसमें णा की संज्ञा होती है, तो ये कैसा प्रत्यय हो गया? णित प्रत्यय। और णित प्रत्यय के संबंध में हमने विधान किया था अचो यणिति सूत्र से। वो कहता था कि अगर णित प्रत्यय परे हों तो पूर्व में स्थित इक को वृद्धि आदेश हो जाता है। तो यहाँ पर वृद्धि कार्य होता है अगर पूर्व में इक रहे तो, ई उ रील री रहे तो इक होता है।
और क्यप प्रत्यय की बात करते हैं तो क्यप प्रत्यय में देखिए, ये जो क्यप प्रत्यय है इसमें क का लोप होता है तो ये कैसा प्रत्यय हो गया? कित प्रत्यय। ऐसा प्रत्यय जिसमें क की संज्ञा हुई है तो ये कित प्रत्यय हो गया। तो जो हमने किंगति च सूत्र पढ़ा था, जो ये विधान करता था कि कित और ङित ये दोनों प्रत्यय परे रहते, ना तो गुण कार्य होता है और ना ही वृद्धि कार्य होता है। इसलिए जब क्यप प्रत्यय हम बाद में लगाते हैं तो ना तो पूर्व में धातु में गुण कार्य होता है और ना ही वृद्धि कार्य होता है। तो आप याद रखिए, यत में गुण कार्य होता है, णत में वृद्धि कार्य होता है और क्यप में ना तो गुण होता है और ना ही वृद्धि होती है। क्यप के संबंध में एक स्पेशल बात यह है कि इसमें तुक का आगम होता है। आपको शब्द में त इस तरह से आधा त दिखाई देगा, स्तुत्यः, इत्यः, वृत्यः, इस तरह से। इनके अब उदाहरण देखते हैं। तो सबसे पहले यत प्रत्यय को देखते हैं। जैसे देखिए जी प्लस यत, तो ये स्वर अंत वाली धातु है, इसमें यत प्रत्यय होगा भाव और कर्म में, तो ताकि तो इत संज्ञा हो जाती है। पूर्व में जो जी में ई है इसको सार्वधातु का अर्धातु का से ए हो जाता है और पद बनता है जेयम। इसी प्रकार क्री प्लस यत क्रेयम, श्रु प्लस यत श्रव्यम। अब देखिए श्रु में जो उ है उसको ओ हो जाता है, गुण कार्य हो जाता है सार्वधातुक आर्धातुक से, और बाद में यत प्रत्यय परे रहते। अयादि संधि के संबंध में जो हमने एक सूत्र पढ़ा था वांतो ये प्रत्यय, यद्यपि हमने सेकंड ग्रेड के संबंध में वो सूत्र नहीं पढ़ा है, लेकिन पहले हमने लघु सिद्धांत कौमुदी के अनुसार अच संधि का अध्ययन किया था, तो sanskrit vyakaran प्लेलिस्ट से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसमें हमने वांतो ये प्रत्यय एक सूत्र पढ़ा था जो ये विधान करता है कि अगर यादि प्रत्यय परे हों तो पूर्व में स्थित ओ और औ को अव और आव आदेश हो जाते हैं। तो यहाँ पर यत प्रत्यय परे है और पूर्व में क्या हो गया है, ओ है, तो ओ को अव आदेश हो जाता है वांतोई प्रत्यय से और पद बनता है श्रव्यम। इसी प्रकार भू प्लस यत भव्यम, हु प्लस यत हव्यम, धा प्लस यत, तो धा को ईद्यति सूत्र से क्या होता है, धा में जो आ है पहले उसको ई आदेश होता है, धी प्लस यत होता है और फिर इस ई को गुण आदेश होकर धे हो जाता है और पद बनता है ध्येयम। इसी प्रकार गा से भी पहले आ को ई आदेश होता है, उसके पश्चात ई को गुण आदेश होता है सार्वधातु का अर्धातु का से और पद बनता है गेयम। स्ना प्लस यत स्नेयम, पा प्लस यत पेयम।
अब जो हमने बात की थी पोर दुपदा सूत्र से, तो देखिए जिसके अंत में पवर्ग से संबंधित वर्ण है तो शप के अंत में है प, और प से पूर्व क्या है, ह्रस्व आकार। तो इसमें nyat pratyay नहीं होकर यहाँ पर कौन सा प्रत्यय होता है, Yat pratyay. तो शप से Yat pratyay होकर पद बनता है शप्यम। तो आप ये बात स्पेशली याद रखिए क्योंकि इसमें विद्यार्थी कंफ्यूज हो सकते हैं और इसी तरह के प्रश्न परीक्षा में विद्यार्थी को कंफ्यूज करने के लिए पूछे जाते हैं। अगर आपसे कोई भी प्रत्यय पूछा जा रहा है कि शप धातु से या लभ धातु से लभ्यम पद बनाने में कौन सा पद प्रयुक्त हुआ है, कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त हुआ है, तो आप अच्छे से धातु को देखिए कि किस तरह की धातु है। आप सीधा देखकर ये मत देखिए कि हलंत धातु है तो यहाँ पर nyat pratyay हुआ है। हालांकि ये हलंत धातु है लेकिन इसमें पवर्ग का प फ ब भ, पवर्ग का चतुर्थ वर्ण है भ, वो अंत में है और उससे पूर्व ह्रस्व आकार है, तो यहाँ पर nyat pratyay नहीं होकर Yat pratyay हुआ है। तो इस तरह से आप बारीकी से चीजों को पढ़िए और परीक्षा कक्ष में भी प्रश्न क्या पूछ रहा है उसको अच्छे से देखकर उसका उत्तर देने का प्रयास कीजिए। ऐसे ही गद धातु से देखिए, ये गद धातु जो है ये यहाँ पर अपवाद है, हालांकि ये पवर्ग भी नहीं है लेकिन फिर भी इसका एक अलग से विधान किया गया है। ये प्रश्न पूछा नहीं जाता हालांकि, लेकिन फिर भी आप ये अपवाद स्वरूप याद रखिए। गद प्लस यत करके पद बनता है गद्यम। अब ण्यत के उदाहरण देखते हैं तो पठ हलंत धातु है इसलिए पठ से nyat pratyay होकर भाव और कर्म में जब nyat pratyay होता है तो हमने बात की थी पूर्व में जो धातु है उसमें वृद्धि कार्य हो जाता है, तो यहाँ पर जो अ है उसको वृद्धि होकर आ हो जाता है और पद बनता है पाठ्यम। वद से वाद्यम, यज से याज्यम, याच से याच्यम, लिख से लेख्यम, छिद से छेद्यम। इसी प्रकार क्री से nyat pratyay करके क्री में जो री है उसको आर आदेश हो जाता है, वृद्धि होती है तो आर हो जाता है। और कार्यम, ह्री से हार्यम, ध्री धातु से धार्यम, भ्री से भार्यम, कुप से कोप्यम, मुद से मोद्यम। तो इस प्रकार हलंत धातुओं से nyat pratyay होता है, ये बात आप ध्यान रखिए। अगला प्रत्यय है kyap pratyay. तो क्यप के उदाहरण देखते हैं तो ई धातु से kyap pratyay करके मैंने आपको बताया था इसमें तुक का आगम होता है, तो तुक में क की संज्ञा होकर उसका लोप हो जाता है और उ की भी संज्ञा होकर लोप हो जाता है, तो शेष रहता है त। तो ई से kyap pratyay में मध्य में तुक का आगम हो गया तो यहाँ पर पद बना इत्यह। इसी प्रकार व्री से वृत्यह। अब चूंकि ये कित प्रत्यय है तो ना तो इसमें वृद्धि कार्य होता है और ना ही गुण कार्य होता है, तो यहाँ पर धातु में किसी प्रकार का गुण और वृद्धि देखने को आपको नहीं मिलेगा। द्री से द्वितीयः, स्तु से स्तुत्यः, शास से शास में शी आदेश हो जाता है, आ को ई होकर शिष्यः, जुस से जुष्यः, इस तरह से। अब क्यप में एक और सूत्र का विधान होता है मृजे विभाषा। मृजे विभाषा सूत्र क्या कहता है कि मृज धातु में विकल्प से क्यप प्रत्यय भी होता है। तो जहां पर मृज धातु में क्यप प्रत्यय होगा वहां पर यह शेष रहेगा, और चूंकि क्यप में धातु में ना तो गुण होगी ना वृद्धि होगी, तो मृज के बाद सीधा आप बस यह लगा दीजिए मृज्यः। तो इस तरह से जहां पर पद होगा मृज्यः वहां पर क्यप प्रत्यय होगा, और जहां पर मृज धातु से क्यप नहीं होगा ण्यत होगा, वहां पर अब चूंकि ण्यत प्रत्यय बाद में होता है तो धातु में वृद्धि कार्य होता है, क्योंकि ण्यत णित प्रत्यय है तो यहाँ पर मृ में जो री है उसको आर आदेश हो जाता है और यहाँ पर मार्ग्यः इस तरह से पद बनता है। यहाँ पे एक दूसरा सूत्र भी लग जाता है चजो कुघिण्यतो, कि घी और ण्यत प्रत्यय परे रहते जो च है और ज है उनको कवर का आदेश हो जाता है। तो यहाँ पर जो ज है उसको ग आदेश हो जाता है। तो जहाँ पर ण्यत प्रत्यय होता है वहां पर मार्ग्यः पद बनता है, और जहां पर क्यप प्रत्यय होता है वहां पर मृज्यः पद बनता है। तो ये महत्वपूर्ण जितने भी उदाहरण थे मैंने सबका समावेश करने का प्रयास किया है, लेकिन फिर भी आपके पास कोई पुस्तक होगी, कोई व्याकरण की पुस्तक होगी, उससे आप शब्दों को देखिए और उसमें अंतर करने का खुद ही प्रयास कीजिए, देखिए आपको समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो जितना आप प्रयास करेंगे प्रत्ययों को आप उतना क्लियर कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त आप चैनल पर पहले से उपलब्ध और भी वीडियोस की सहायता ले सकते हैं जिनके विषय में मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। तो इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। बचे हुए प्रत्ययों का अध्ययन हम अगले वीडियोस में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने मित्रों के साथ भी इसे अधिक से अधिक शेयर करें जिससे दूसरे लोगों को भी इसका फ़ायदा हो सके। इसके अतिरिक्त अगर आप चैनल पर नए हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।